हेलो दोस्तों, मैं दीपक कुमार और आप देख रहे हैं Oye Pandeyji. दोस्तों, पहले मैं आप सबसे माफ़ी मांगना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था कुछ हेल्थ इशू की वजह से, लेकिन अब मैं कोशिश करूँगा कि आपको मेरे चैनल पर रेगुलर वीडियो मिले। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Passage Indexing के ऊपर। पिछले हफ्ते गूगल ने बहुत सारे अनाउंसमेंट किए थे जिसमें ये Passage Indexing खास करके ब्लॉगर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैंने यूट्यूब में बहुत सारे वीडियो चेक किए हैं जिसमें 80% वीडियो आपको गलत इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। ज़्यादातर लोग यही समझ रहे हैं कि पहले गूगल पूरे पेज को इंडेक्स करता था, अब पैराग्राफ को भी इंडेक्स करेगा, लेकिन ये गलत इन्फॉर्मेशन है। दरअसल ये अपडेट इंडेक्सिंग के बारे में है ही नहीं, ये असल में Google Ranking का एक अपडेट है। गूगल किसी पेज के पार्ट या फिर पैराग्राफ को इंडेक्स नहीं करता है, ये पूरी पेज को इंडेक्स करता है और फिर इसके बहुत सारे फैक्टर्स जैसे on page SEO, page interface, page speed, inbound link, outbound link, इनको एनालाइज करके एक पेज रैंक डिटरमाइन करता है। तो अब जो नया अपडेट आया है उसमें खास क्या है? इसमें दरअसल बदलाव इंडेक्सिंग का नहीं हो रहा है, बल्कि इंडेक्सिंग के बाद आपका कंटेंट कैसे दिखता है, उस कंटेंट को गूगल सर्च में कैसे रैंक किया गया है, content Google search engine result page में कैसे डिस्प्ले होगा, उसमें बदलाव होने जा रहा है। पहले गूगल पर जब कोई क्वेरी सर्च होती थी तो ओवरऑल पेज को एनालाइज करके उसे रैंकिंग देता था, लेकिन अब उस क्वेरी से जुड़े सबसे रिलेवेंट पैराग्राफ के बेसिस पर ही रैंकिंग तय करेगा। अगर अभी तक आप ये नहीं समझे हैं तो मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ। मान लीजिए आप एक बड़े टॉपिक पर आर्टिकल लिख रहे हैं 4000-5000 वर्ड का, जैसे कि एसईओ क्या है, तो आपने उसमें ऑन पेज एसईओ और ऑफ पेज एसईओ को भी कवर किया होगा। यदि कोई सर्च करता है ऑफ पेज एसईओ के बारे में तो वो एसईओ के ऊपर लिखा गया आर्टिकल ऑफ पेज एसईओ के लिए भी अच्छी तरह से रैंक कर सकता है। यदि आपने आर्टिकल के अंदर बहुत ही अच्छा पैराग्राफ लिखा है तो वो पैराग्राफ भी आपके आर्टिकल को रैंक कराने में मदद करेगा, जिससे कि आपके वेबसाइट पर अच्छा ट्रैफिक आ सकता है। इसका मतलब इंडेक्स भले ही आपका पूरा पेज होगा, लेकिन रैंकिंग डिसाइड होने में आपका पैराग्राफ का वेटेज ज्यादा होगा। आप में से कई लोग इसे फीचर्ड स्निपेट से भी तुलना कर सकते हैं, लेकिन फीचर्ड स्निपेट में एक पेज के ओवरऑल सबसे रिलेवेंट पैराग्राफ को दिखाया जाता था, लेकिन Passage Indexing के बाद अब वो क्वेरी से रिलेटेड सबसे रिलेवेंट पैराग्राफ को शो करेगा। यानी एसईओ क्या है कि post में अगर मेरा एक पैराग्राफ बैकलिंक के ऊपर अच्छी तरह से लिखा है तो वो भी उस कीवर्ड के लिए रैंक कर सकता है। तो दोस्तों फिलहाल तो बस यही अपडेट है गूगल की तरफ से, लेकिन इसका पूरा पता चलेगा जब ये अपडेट रोल आउट होगा। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आप Passage Indexing के बारे में समझ पाए होंगे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं और एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।